नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KaivalyaAcademy पर। देखिए, इसके पहले कि हम लोग अपने TEST_SERIES का डिस्कशन शुरू करें, एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है आप सभी के लिए। अभी तक जिन लोगों ने भी हमारे PAID GROUP को ज्वाइन नहीं किया है वे हमारे PAID GROUP को ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे PAID GROUP को ज्वाइन करने के लिए आपको हमारे WhatsApp number nine zero double four double eight three nine two nine पर हाई या हेलो लिख करके भेजना होगा, या जो भी आपकी इच्छा हो वह आप लिख करके भेज दीजिए। वहाँ पर फिर आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दी जाएगी तुरंत ही, ठीक है। तो फीस जो है वह मात्र जो है सौ रुपये ली जा रही है। आगे की सभी इन्फॉर्मेशन के लिए आप जो है इस नंबर पर WhatsApp करके सारी इन्फॉर्मेशन को ले सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग सहयोग कर दीजिए, जिससे कि जो है आगे की चीज़ों में सुधार किया जा सके। फिलहाल चलिए चलते हैं, शुरू करते हैं TEST_SERIES को। चलिए देखिए, बात हो रही थी हमारी टेस्ट नंबर टू की, और टेस्ट नंबर टू में अभी तक हमने जो है पहले लेक्चर में या डे वन में हमने देखा था बीस प्रश्नों को। इक्कीसवां प्रश्न आप लोगों को करने के लिए दिया गया था। हालांकि मैंने बोला था कि पचास प्रश्न डेली करवाऊंगा, लेकिन इक्कीस से लेकर के इकतालीस तक जो इस TEST_SERIES में प्रश्न है ना वो बहुत ज़्यादा कंसेप्चुअल है। इस वजह से इनके लिए एक अलग से पूरा का पूरा लेक्चर आपको दिया जा रहा है। तो पूरा का पूरा ध्यान और कंसंट्रेशन बनाए रखिएगा इक्कीस से लेकर के इकतालीस तक के सभी प्रश्नों को। ऑलमोस्ट लगभग लगभग टोटल ज्योग्राफी आपकी कवर हो जाएगी। टोटल तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन हाँ पचहत्तर परसेंट के आसपास ज्योग्राफी आपकी कवर होने वाली है इन इक्कीस से लेकर के इकतालीस तक के प्रश्नों के बारे में। वर्ल्ड ज्योग्राफी की बात कर रहा हूँ मैं, इंडिया जो इंडियन, भारत के भूगोल या फिर इंडियन ज्योग्राफी की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। इक्कीसवां प्रश्न आप लोगों को करने के लिए दिया गया था। और एक चीज़ और, लाइक करते चला करिए, ठीक है, और अच्छा लगे तो कमेंट में भी आप बता सकते हैं। चलिए तो देखिए, यहाँ पूछा जा रहा था कि महासागरीय जल के तापमान के वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों से जुड़े निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, पृष्ठीय जल या सरफेस वाटर का तापमान भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर घटता है, क्योंकि ध्रुवों की ओर जाने पर सूर्याताप की मात्रा बढ़ती जाती है। दूसरा कथन है, उत्तरी गोलार्ध के महासागर दक्षिणी गोलार्ध के महासागरों की तुलना में भूमि के साथ अधिक विस्तृत रूप से संपर्क में होने के कारण कम ऊष्मा प्राप्त करते हैं। कथन तीन था कि भूमि से महासागरों की ओर प्रवाहित होने वाली पवनें पृष्ठीय जल को तट से दूर ले जाती हैं, जिसके परिणामस्वरूप नीचे से ठंडे जल का उत्प्रवाह या फ्लो होता है। इसके विपरीत अभितटीय पवनें उष्ण जल को तट के निकट लाती हैं, जिससे तापमान बढ़ जाता है। अभितटीय पवनों की परिभाषा यहाँ ब्रैकेट में दी हुई है। जब भी किसी चीज़ की डिफिनीशन या परिभाषा ब्रैकेट में दी हुई तो उसको आप स्किप करके पहले अपने प्रश्न को पूरा किया करिए, उसके बाद उस चीज़ को या फिर उस शब्द की परिभाषा को देखा करिए। देखिए, अभितटीय पवनें वे होती हैं जो समुद्र से जो है स्थल की ओर बहती हैं। मान लीजिए कि यह सी सरफेस है और यह समुद्र की तरफ से ये हवाएं स्थल की ओर जो हवाएं आ रही हैं उनको बोला जाता है अभितटीय पवनें। ठीक है, चलिए आइए अब आगे बात करते हैं अपने कथनों के बारे में, ऑप्शंस के बारे में। तो हमारा जो ऑप्शन है ए केवल एक और दो, बी केवल दो, सी केवल तीन या फिर डी उपरोक्त सभी। फिलहाल यहाँ पर आप कथन देख लीजिए बाकी के। चलिए इसका जो सही आंसर है ना वह है केवल और केवल ऑप्शन नंबर तीन। ठीक है, आप इत्मीनान से पढ़ेंगे और कायदे से आपने अगर ज्योग्राफी पढ़ी है तो आप इस प्रश्न का आंसर आसानी से दे भी सकते थे। ज्योग्राफी के पहले ही चैप्टर से इस प्रश्न को आसानी से आप हल कर सकते थे। देखिए सिंपल सी बात है, जैसे यह पृथ्वी हो गई, यह विषुवत रेखा या जीरो डिग्री लाइन हो गई, इसके बाद ये हो गया तीस साठ नब्बे हो गया। ठीक है, देखिए यहाँ से जब यहाँ जाएंगे तो टेम्परेचर बढ़ेगा कि घटेगा? टेम्परेचर घटता है, तो ध्रुवों की ओर जाने पर तापमान घटता है, ये तो सही हो गया। अब रीजन क्या दे रहा है, क्योंकि ध्रुवों की ओर जाने पर सूर्यताप की मात्रा, अब सूर्य का ताप अगर ज़्यादा पड़ेगा तो यहाँ का टेम्परेचर भी तो बढ़ जाएगा, लेकिन यहाँ का टेम्परेचर तो घट रहा है, तो सूर्याताप की मात्रा भी घटती जाती है। इस कारण यह पहला कथन गलत हो गया। दूसरा चीज़, ठीक है, स्टेटमेंट में फिर से पढ़ दे रहा हूँ, याद कर लीजिए आप लोग कि पृष्ठीय जल का तापमान भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर घटता है, क्योंकि ध्रुवों की ओर जाने पर सूर्याताप की मात्रा घटती जाती है। ठीक है, बढ़ती जाती नहीं, बढ़ती जाती लिखा है, इस कारण ये गलत हो गया है। ध्रुवों की ओर जाने पर सूर्याताप की मात्रा जो है वह घटती जाती है। नेक्स्ट, उत्तरी गोलार्ध के महासागर दक्षिणी गोलार्ध के महासागरों की तुलना में भूमि के साथ अधिक विस्तृत रूप में संपर्क में हैं, इस कारण से वे अधिक ऊष्मा प्राप्त करते हैं। यहाँ पर क्या लिखा है, कम ऊष्मा प्राप्त करते हैं। ठीक है, भूमि से अधिक रूप में संपर्क में होने के कारण जो उत्तरी गोलार्ध के समुद्र हैं वे अधिक ऊष्मा प्राप्त करते हैं। ठीक है, जबकि दक्षिणी गोलार्धों में भूसन्नितियाँ या फिर भूमि जो है वह कम है, या फिर दक्षिणी महासागरों के जो दक्षिणी गोलार्ध के जो महासागर हैं उन, उन तक जो है भूमि का विस्तार ज़्यादा नहीं है, या फिर दक्षिणी गोलार्ध के महासागरों के क्षेत्र में भूमि का विस्तार कम है, इस कारण वे कम ऊष्मा प्राप्त करते हैं। ऐसे ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई। तीसरा स्टेटमेंट बिल्कुल और बिल्कुल सही है। भूमि से महासागरों की ओर प्रवाहित होने वाली पवनें अपने साथ पृष्ठीय जल को, देखिए यह मान लीजिए यह भूमि है, पहाड़ ही बना रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। ठीक है, देखिए पेन बदल लेता हूँ मैं। ये मान लीजिए ये समुद्र है, ठीक, ये इसका सरफेस वाटर है समुद्र का, ठीक है, और ये नीचे है इसका, ये लाल वाला जो है ये इसका नीचे का जल है। ठीक, अब जो हवाएं इधर से चल रही हैं, भूमि से सागरों की तरफ चल रही हैं, ये अपने साथ क्या करती हैं, इस हरे वाले यानी कि पृष्ठीय जल को अपने साथ पीछे की ओर ढकेलती हैं। नीचे वाला परिणाम स्वरूप क्या होता है, नीचे वाला ये जो गर्म जल है यह ऊपर आ जाता है और यह ऊपर का तापमान जो है वह ठंडा हो जाता है या टेम्परेचर जो है वह लो हो जाता है। ठीक है, जबकि यदि हवा, यही हवाएं उल्टी चलेंगी, यानी कि मान लीजिए कि यह सागर है और यह स्थल है, यह नीचे हो गया आपका सागर, ठीक है, सागर हमारा हरे कलर में था ना, नीचे हो गया आपका समुद्र, ये हरे जल, हरे कलर का आपका पृष्ठीय जल था और रेड वाला आपका नीचे का जल था, जो नीचे का जल है स्तरीकृत होता है ना समुद्र का पानी, ऊपर का गर्म और नीचे का ठंडा, ठीक। रीजन आपको पिछले लेक्चर में बताया गया, इसी डिस्कशन में बताया गया, इसी TEST_SERIES के, ठीक है। तो देखिए अब ये हवाएं जब इधर से आएंगी, इस दिशा से बहेंगी, तो ये इधर के गर्म जल को या इधर के सरफेस वाटर को अपने साथ स्थल की ओर ले आ रही हैं, ठीक है, या फिर अथाह समुद्र है ना, समुद्र से जितना भी गर्म जल है वह स्थल की ओर आ रहा है, तो तापमान क्या होगा, वह बढ़ जाएगा। सरफेस वाटर क्या होता है, सरफेस वाटर गर्म होता है, और ये हवाएं जहाँ से इस जल को ले आ रहे हैं उसकी जगह, उसके स्थान पर क्या हो रहा है, नीचे का ठंडा पानी ऊपर आ जा रहा है, तो वहाँ का टेम्परेचर कम होगा, इधर का टेम्परेचर ज़्यादा हो जाएगा, कम होगा वहाँ का, इससे आपको मतलब नहीं रखना है, सीधे स्टेटमेंट ये याद रखिएगा, ठीक है। और ये सारी की सारी स्टेटमेंट जो है महासागरीय धाराओं और करंट को लेकर के आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फिलहाल यहाँ पर और थोड़ी सी डिटेलिंग आपको बताते हुए चलता हूँ। देखिए होता क्या है, जब अक्षांश होता है, ठीक है, जो देखिए महासागरीय जल के तापमान को प्रभावित करने वाले कई कारक होते हैं, जैसे कि सबसे प्रथम कारण हम ले लेते हैं अक्षांशों को, वो जो जीरो डिग्री और तीस डिग्री की मैं बात कर रहा था, ऐसे पूरा पृथ्वी बना करके, ठीक है। तो जैसे जैसे हम ध्रुवों की तरफ बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे क्या होता है, सूर्याताप की मात्रा कम हो जाती है, इस कारण जो है महासागरीय जल का तापमान भी कम हो जाता है या फिर घटने लगता है, ठीक है। टेम्परेचर जो है वह कम होने लगता है, क्योंकि ऊपर जाते जाते सूर्य जो है, सूर्य की किरणें ऐसे जीरो डिग्री लाइन पर लंबवत पड़ती हैं, उसके बाद तिरछी होती हैं, फिर और तिरछी हो जाती हैं, ठीक। इस कारण यहाँ पर सूर्याताप की मात्रा ध्रुवों की ओर कम होता है, तो महासागरों का तापमान भी, महासागर के सरफेस वाटर का टेम्परेचर भी लो होता रहता है। कहीं कहीं पर आप देखेंगे कि वे बर्फ़ के रूप में जमी भी रहती हैं। आगे बात करते हैं और कुछ चीज़ों के बारे में, तो देखिए स्थलीय और जल के, स्थल और जल के असमान वितरण के कारण भी जो है महासागरों के टेम्परेचर में परिवर्तन आता है। जैसे कि ये वाला स्टेटमेंट सीधा सीधा कि जो उत्तरी गोलार्ध के महासागर हैं वे भूमि के, वे भूमि के साथ अधिक विस्तृत रूप में संपर्क में हैं, इस कारण वे अधिक ऊष्मा प्राप्त कर रहे हैं। दक्षिणी गोलार्ध के जो महासागर हैं वे भूमि के साथ जो है वे निम्नतम संपर्क में या न्यून संपर्क में हैं, या फिर यूं कहिए कि उत्तरी गोलार्ध के महासागरों की तुलना में कम रूप से भूमि से संपर्क में है, इस कारण दक्षिणी <clears throat> दक्षिणी गोलार्ध, सॉरी, दक्षिणी गोलार्ध के जो महासागर है वे कम ऊष्मा प्राप्त करते हैं। नेक्स्ट इसके बारे में बता दिया गया प्रचलित पवने के संदर्भ में ये पूरा का पूरा स्टेटमेंट है, ये जो पूरा का पूरा स्टेटमेंट है, जो पवने हैं, जो प्रचलित पवने हैं उनके कारण इस प्रकार होता है। जब स्थल से महासागरों की ओर हवाएं चलती हैं तो अपने साथ गर्म जल को या सरफेस वाटर को दूर ले जाती हैं, इस कारण टेम्परेचर जो है वह लो हो जाता है। और जब महासागरों से जो है स्थल की ओर हवाएं चलती हैं तब भी वे सरफेस वाटर को तो लेके ही आ रही हैं ना, तो सरफेस वाटर को लेके आ रहे हैं, इस कारण टेम्परेचर जो है वह हाई हो जाता है। इसके अलावा एक कॉन्सेप्ट आता है महासागरीय धाराओं का। आपने देखा होगा कि कहीं कहीं पर आपने देखा होगा करंट के बारे में पढ़ा होगा आपने, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर डिस्कशन ज्योग्राफी पर या फिर महासागरीय धाराओं के बारे में नहीं चल रहा है, वरना मैं आपको डिटेल से बताता। और फिलहाल जो बात चल रही, महासागरीय धाराएं भी एक कारण होती है महासागरीय तापमान के वितरण के लिए, ठीक है। एक तरफ से गर्म जलधारा बहती है तो गर्म जलधारा तट के जिस क्षेत्र से बहेगी वहाँ का तापमान क्या होगा, गर्म हो जाएगा। और ठंडी जलधारा, जैसे कि एग्जाम्पल स्वरूप आप गल्फ की स्ट्रीम को ले सकते हैं, गल्फ स्ट्रीम एक गर्म जलधारा है, यह अफ्रीका के पूर्वी तट के किनारे से टकराते हुए आगे बढ़ती है। अटलांटिक महासागर की यह धारा है, ठीक है, गर्म जलधारा, वो जो ये गल्फ स्ट्रीम है यह अटलांटिक महासागर में बहती है और यह आपकी टकराती है अमेरिका के पूर्वी तट पर, यहाँ का टेम्परेचर जो है वह गर्म कर देती है। वहीं अफ्रीका के ही पूर्वी तट पर आप ऊपर की तरफ देखेंगे तो एक लेब्राडोर की धारा आती रहती है। यह लेब्राडोर की जो धारा है या करंट है यह ठंडी जलधारा होती है, ठंडे स्थान से आती है ना, इस कारण यह ठंडी जलधारा होती है। तो यह अफ्रीका के पूर्वी तट के उत्तर पूर्वी तट को जो है ठंडा कर रही रखी, ठंडा कर देती है। और आगे चल करके जब गल्फ स्ट्रीम और लेब्राडोर की धाराएं आपस में मिलती हैं तो वह काफ़ी ज़्यादा, जहाँ पर भी आप देख चीज़ याद रखिएगा, जो गर्म जलधाराएँ और ठंडी जलधाराएँ जब आपस में मिलती हैं तो मत्स्यन वहाँ पर ज़्यादा होता है, वहाँ पर मछलियाँ ज़्यादा होती हैं। क्यों होती है, इसके पीछे रीज़न है कि जो गर्म जलधाराएँ होती हैं उनका जो है उनके अंदर पाद प्लवक बिल्कुल नहीं होते, या फिर वो एकदम यूँ कह लीजिए अगर भूमि के संदर्भ में ले लीजिए, मान लीजिए महासागर न होकर के भूमि है तो यह गर्म जलधारा एक प्रकार के मरुस्थल का काम करती है और ठंडी जलधारा एक प्रकार के ठंडे प्रदेशों के, जैसे कि सामान्य प्रदेश हो गए, आप देख लीजिए कि अपने यहाँ के जैसे हिमालय उमालय के क्षेत्र हो गए, वह ज़्यादा अधिक उपजाऊ, वहाँ पर छोटे छोटे पौधे या खाने लायक चीज़ें ज़्यादा होती हैं। जबकि गर्म क्षेत्रों में आप राजस्थान जाइए तो वहाँ पे वेराइटी थोड़ी सी कम हो जाती है। यूँ कहें कि ज़्यादा राजस्थान के अगर जोधपुर उधपुर टाइप तरफ चले गए, रेतीले क्षेत्रों या थार की तरफ चले गए तो खाने की वैरायटी और घट जाती है। तो यहाँ पर तो सारी की सारी उत्पादकता इसकी, इस महासागर की जहाँ से गर्म जलधारा बहती है उसकी सारी उत्पादकता समाप्त हो जाती है, जबकि ठंडी जलधाराओं की उत्पादकता अत्यधिक हो जाती है। और इस कारण से ये जहाँ पर मिलते हैं वहाँ का टेम्परेचर जो है थोड़ा सा सामान्य होता है, ठीक है, ज़्यादा ठंडा ना ज़्यादा गर्म। तो यहाँ पर मछलियाँ ज़्यादा होती हैं और उनके खाने पीने की व्यवस्था भी ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, सिंपल सा रीज़न है, ठीक है। और गर्म जलधारा से नष्ट क्यों हो जाती हैं चीज़ें, तो वो नष्ट इसलिए हो जाती हैं क्योंकि वहाँ पर ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा बनने लगता है, ऑक्सीजन ज़्यादा बनने लगता है तो सुपोषण यानी कि यूट्रिफिकेशन की अवस्था आ जाती है और अत्यधिक सुपोषण के कारण वह क्षेत्र जो है धीरे धीरे नष्ट हो जाता है, वहाँ की उत्पादकता धीरे धीरे नष्ट हो जाती है। नेक्स्ट और लास्ट एक महासागरीय तापमान के वितरण में एक और कॉन्सेप्ट आता है जो बंद समुद्र होते हैं, इनक्लोज्ड सी जिनको बोला जाता है, या फिर हिंदी में अगर शुद्ध हिंदी में बोले तो उनको बोला जाता है परिवेष्टित परिवेष्टित समुद्र, इन्हीं सब लिखने उखने के कारण जो है आप लोगों से फीस की डिमांड की गई है। आप लोगों को लग रहा होगा कि मैं अपने लिए मंगा रहा हूँ। परिवेष्टित समुद्र, अच्छा खासा मैं इन्वेस्ट कर चुका हूँ और खाली हो चुका हूँ। अब आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है, बेस्ट चाहते हैं या फिर ऐसे ही चलने देते हैं काम, ठीक है। तो देखिए परिवेष्टित समुद्र या फिर इनक्लोज्ड या फिर जो बंद सागर होते हैं उनके टेम्परेचर की हम लोग बात कर रहे हैं। तो देखिए बंद सागर का टेम्परेचर सिंपल सी बात है, ठीक है, ये बना हुआ है ऊपर की तरफ अधिक अक्षांशों पे, उच्च अक्षांशों पे, यहाँ से तो जीरो से शुरू होता है ना, तो उच्च अक्षांशों पर अगर बंद स्वरूप समुद्र या फिर इनक्लोज्ड सी होंगे तो उनका तापमान कितना होगा बताइए? उनका तापमान कम होगा खुले समुद्र की तुलना में। और अगर यहाँ पर होंगे जीरो डिग्री लाइन पे अगर समुद्र होंगे, दूसरे पेन से बनाता हूँ, जीरो डिग्री लाइन पे अगर यह समुद्र होगा तो यहाँ पर सूर्यातप की मात्रा उसको ज़्यादा मिलेगी, इस कारण उसका टेम्परेचर जो है खुले समुद्र की तुलना, मान लीजिए खुला समुद्र है तो इसकी तुलना में इसका टेम्परेचर क्या होगा, ज़्यादा होगा ना। तो निम्न अक्षांशों पर जो है खुले बंद समुद्रों का तापमान खुले समुद्रों की तुलना में ज़्यादा होता है और उच्च अक्षांशों पर बंद समुद्र का तापमान जो है खुले समुद्र की तुलना में कम होता है, ठीक है। ये उच्च अक्षांशों के संदर्भ में है और ये जो है निम्न अक्षांशों के संदर्भ में है, बंद समुद्रों के टेम्परेचर को लेकर के। आई अब चले अगले प्रश्न पर, उम्मीद है अब यहाँ पर कोई चीज़ कंफ्यूज करने वाली नहीं होगी। यहाँ एक जेट स्ट्रीम की बात होगी तो जेट स्ट्रीम को अभी हम देखेंगे। थोड़ा सा यहाँ पर पहले बात कर लेते हैं ना जेट स्ट्रीम को लेकर के, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन भी है वहाँ पर और अच्छे से देखेंगे। थोड़ा सा यहाँ पर बात कर लेते हैं क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले फेरल, पोलर और एक हेडली सेल के बारे में। तीन तरीके की सेल होती हैं, ठीक है। मान लीजिए यह गोलार्ध बना लीजिए, ठीक है, पृथ्वी बना लिया, ये जीरो डिग्री की लाइन बना दी, ठीक। अब इसके बाद देखिए पेन दूसरी ले लो, ठीक। तो जीरो डिग्री से तीस डिग्री के बीच जाती है हमारी हेडली सेल, ठीक है। इसका बहाव कुछ इस तरीके से होता है हवा का, ये इस प्रकार से बहती है, ठीक है। अब तीस डिग्री से थोड़ा सा ऊपर चलिए, पूरा डिटेल से डेडली पोलर और फेरल सेल के बारे में नहीं बताया जाएगा, बस हवा का क्रम जानिए ताकि इन सब शब्दों से आप जो सुने सुनाए जो भूल रहे हैं वो आपको याद आ जाए, ठीक है। अब ये कौन सी सेल हो गई, ये हो गई हमारी हेडली, ठीक है। अब हेडली सेल से ऊपर जाने पर आपको मिलती है फेरल सेल। कौन सी मिलती है? फेरल। और फेरल सेल का बहाव किस से किस दिशा में होता है, तो फेरल सेल चलती है इस प्रकार से उत्तर पूर्व की तरफ से, ठीक है। ये कौन सी सेल है? ये फेरल सेल है। फेरल सेल से और ऊपर जाएंगे तो आपको पोलर मिलेगा। पोलर आप ध्रुवों से भी समझ सकते हैं, ध्रुवों को पोल, अ, क्या कहते हैं, नॉर्थ पोल और साउथ पोल जैसे बोलते हैं, वैसे ही पोलर सेल सबसे लास्ट में पोलर सेल आपको मिलेगा। तो पोलर सेल की हवा की गति किस प्रकार से रहती है, दिशा किस प्रकार की रहती है, गति नहीं दिशा की बात यहाँ हम कर रहे हैं, तो वह जो है इस प्रकार से चलती है, लगभग फेरल की तरह, ठीक है। तो ये हो गया पोलर सेल का हवा का क्रम या दिशा, ये हो गई फेरल सेल के क्रम की दिशा, और ये हो गई हेडली सेल के क्रम की दिशाएं, ठीक है। बाकी यहाँ पर बताइए, यहाँ अंदर जो है किस प्रकार से या किस दिशा से हवा चलती है, उत्तर पश्चिम, पूरब पश्चिम किधर से चलती है, दक्षिण उत्तर, दक्षिण उत्तर, ये आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की कि आखिर पूछ क्या रहा है। देखिए पहला कथन है कि ध्रुवीय जेट स्ट्रीम फेरल तथा पोलर सेल के मध्य प्रवाहित होती है। दूसरा, उपोष्ण कटिबंधीय जेट स्ट्रीम हेडली तथा फेरल सेल के मध्य प्रवाहित होती है। और सबसे अंत में कथन 3, सोमाली जेट स्ट्रीम, उष्णकटिबंधीय पूर्वी जेट स्ट्रीम आदि अस्थायी जेट स्ट्रीम है। आपको बताना है कि उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शन है ए केवल 1 और 2, बी केवल 2 और 3, सी केवल 1 और 3, या फिर डी उपरोक्त सभी। कभी भी आपसे ना सेल से संबंधित दिशाएं नहीं पूछी जाती हैं, ठीक है। वैसे मैंने आपको बता दिया है, इनका क्रम भी मैंने प्रश्न को पूछने से पहले बता दिया है। अब बताइए आप इसका सही आंसर क्या होगा। मुझे ना असल में पूरा विश्वास था कि आप लोगों को ध्यान नहीं होगा पोलर हेडली या फिर फेरल सेल के बारे में, पता तो है आपको, बस काफ़ी माइनर सी चीज़ है ना ये, इतना कुछ पढ़ना है, ठीक है। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। सारे के सारे कथन सही है, बस समझाने लायक इसमें कुछ नहीं है, इन सभी का क्रम आपको बता दिया गया है, ठीक। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट प्रश्न के बारे में। पूछा जा रहा है कि जेट स्ट्रीम के निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार कीजिए। पहला, ये वायु के वृहद स्तरीय आदान प्रदान द्वारा अक्षांशीय उष्मा संतुलन को बनाए रखने में सहायता करती हैं। दूसरा, समशीतोष्ण चक्रवात के मार्ग तथा वर्षा वितरण को प्रभावित कर मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों के मौसम को प्रभावित करती हैं। तीसरा, वायु राशियाँ, जेट स्ट्रीम के ही बारे में हो रही बात हो रही, ठीक है, वायु राशियों के संचलन को प्रभावित करती हैं। ऐसे मैं पढ़ देता हूँ, देखिए जेट स्ट्रीम के बारे में निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार करना है और फिर जेट स्ट्रीम वायु के वृहद स्तरीय आदान प्रदान द्वारा अक्षांशीय उष्मा संतुलन को बनाए रखने में सहायता करती है। दूसरा कथन है कि जेट स्ट्रीम समशीतोष्ण चक्रवात के मार्ग तथा वर्षा वितरण को प्रभावित कर मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों के मौसम को प्रभावित करती है।
तीसरा कथन है कि जेट स्ट्रीम वायु राशियों के संचलन को प्रभावित करती है, जो दीर्घ जो दीर्घावधि तक सूखा अथवा बाढ़ के प्रमुख कारण बन सकती हैं। उदाहरण के लिए शीत ऋतु में उत्तरी अमेरिका में ध्रुवीय भंवर या फिर पोलर वर्टेक्स शीतलहर का प्रभाव। अमेरिका में शीतलहर चलती है, उसको पोलर वर्टेक्स बोला जाता है। पूछा जा रहा है आपसे कि उपरोक्त में से कौन कौन से कथन जो है वे सही हैं। ऑप्शन है एक केवल एक और दो, बी केवल दो और सी है केवल एक और डी है उपरोक्त सभी। सी है केवल एक और डी उपरोक्त सभी। मैं यहाँ लिख देता हूँ, आप कथनों को समझिए। सी है केवल एक और डी है एक, दो और तीन, तीनों सही। बताइए कौन कौन सा सही है इसमें। चलिए, इसका भी जो आंसर है ना वह है ऑप्शन नंबर डी, तीन के तीनों ही कथन सही हैं। ठीक है, आइए देखिए बात करते हैं इनके बारे में आराम से। देखिए सबसे पहले बात करते हैं हम लोग जेट स्ट्रीम की विशेषताओं के बारे में और वहीं पर ये सारी चीज़ें हमारी कवर हो जाएंगी। देखिए सबसे पहले देखिए जेट स्ट्रीम जो होती है वह वायु के बृहद स्तरीय आदान प्रदान को बनाए रखती है। कहाँ पर? अक्षांशों पर। अक्षांशों पर वायु का बृहद स्तरीय आदान प्रदान जेट स्ट्रीम के माध्यम से होता रहता है। इस कारण क्या होता है, उष्मा का संतुलन जो है वह बना रहता है। कहीं से गर्म हवा लेकर के आती है जेट स्ट्रीम, कहीं से ठंडी हवा लेकर के आती, दोनों आपस में मिलती रहती हैं। उष्मा जो है वह अपना आगे पीछे थोड़ा इनसे ले लो थोड़ा उनको दे दो, इस प्रकार से उष्मा का आदान प्रदान जो है वह चलता रहता है। बाकी बात करते हैं समशीतोष्ण चक्रवात के मार्गों के बारे में। तो देखिए समशीतोष्ण चक्रवात के मार्ग तथा वर्षा वितरण को प्रभावित भी करती हैं ये जेट स्ट्रीम। ठीक है, और कहाँ पर? मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों के मौसम के लिए बस। ठीक है, जो समशीतोष्ण चक्रवात के मार्ग और वर्षा वितरण को प्रभावित करके ये क्या करती है, मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों के मौसम को प्रभावित भी करती हैं। कौन? जेट स्ट्रीम। मध्य अक्षांशीय यानी ये जो विषुवत रेखा वाला अक्षांश हो गया, जीरो डिग्री वाला। ठीक है, और सबसे अंत में बात करते हैं वायु राशियों के कारण, वायु राशियों के बारे में। तो यह भी बिल्कुल सही कथन दिया हुआ कि जेट स्ट्रीम जो है वह वायु राशियों के संचलन को भी प्रभावित करता है। ठीक है, और इस कारण क्या होता है, कहीं पर दीर्घावधि तक सूखा आ जाता है, कहीं पर दीर्घावधि तक बाढ़ की स्थिति बन सकती है, क्योंकि जेट स्ट्रीम अपने साथ अच्छी खासी मात्रा में पवनें लेकर के आती हैं। कहीं पर यह गर्म रहती हैं, कहीं पर यह शीतल रहती हैं। कहीं इकट्ठा हो गई तो आपको पता है कि वहाँ पर संघनन होगा और संघनन के बाद बारिश का क्रम चालू हो जाएगा, तो बाढ़ आ सकता है। गर्म गई जहाँ पर लगातार गर्म हवा बैठी वहाँ पर सूखे की स्थिति विद्यमान हो सकती है। इस कारण हालांकि इन पर जो है वह स्थानीय मौसमों का या स्थानीय आकृतियों का भी प्रभाव पड़ता है, लेकिन वहाँ पर जाने के लिए आपको ज्योग्राफी में डिटेल से पढ़ना पड़ेगा। फिलहाल यहाँ पर प्रश्न पर देखिए, देखिए बात हो गई इन सभी कटिबंधों की, तो अब बात कर लेते हैं उपोष्ण कटिबंधी जेट स्ट्रीम के बारे में। देखिए उपोष्ण कटिबंधी कुछ जेट स्ट्रीम होती हैं और कुछ अस्थायी जेट स्ट्रीम होती हैं। ये सभी संयुक्त रूप से भारतीय मानसून को प्रभावित करती हैं। किसको? भारतीय मानसून को प्रभावित करती है। कौन से कटिबंधी जेट स्ट्रीम?
उपोष्ण कटिबंधीय जेट स्ट्रीम। ठीक है, भारत में जो शीतकालीन या फिर शीतकालीन क्या कहूँ, जो ठंडी में बरसात नहीं हो जाती कभी-कभी, उसका कारण क्या होता है, जो उपोष्ण कटिबंधीय पछुआ जेट स्ट्रीम है ना, वह भूमध्य सागर से उठने वाली हवाओं को जो है अपने साथ लेकर के आती है। जो हवाओं को क्या बोलते हैं, पछुआ या फिर पश्चिमी विक्षोभ बोलते हैं, जिसको कि शुद्धतम रूप से बोला जाता है समशीतोष्ण चक्रवात। पछुआ विक्षोभ या पश्चिमी विक्षोभ का शुद्धतम रूप है समशीतोष्ण चक्रवात। ठीक है, फिलहाल हम बात कर रहे थे, देखिए उपोष्ण कटिबंधीय पछुआ जेट स्ट्रीम क्या करती है, भूमध्य सागर के ऊपर उत्पन्न होने वाली पछुआ विक्षोभ को अपने साथ लेकर के आती है। कहाँ पर, भारत पे। ऐसे मान लीजिए यह भारत का नक्शा है, ठीक है, यह लेकर के आती है भारत की तरफ, और इस कारण भारत के उत्तर और पश्चिमी क्षेत्र में हमको ठंडी के मौसम में बरसात देखने को मिलती है। ठीक है, कहाँ कहाँ पर, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तर उत्तर प्रदेश का पूर्वी क्षेत्र हो गया, इन सब जगहों पर हम देखते हैं। ठीक, तो जान लीजिए जेट स्ट्रीम कितना महत्वपूर्ण है। कहीं पर सीधे सीधे ये स्टेटमेंट भी दे सकता है, तो आपको ध्यान रखना है कि जेट स्ट्रीम जो है वह भारतीय मानसून को भी प्रभावित करता है। ठीक है, और कुछ हद तक कभी-कभी ये क्या करता है कि उपोष्ण कटिबंधीय जेट स्ट्रीम है वह भारतीय मानसून, दक्षिण पश्चिम वाला जो मानसून जो यहाँ नीचे से आता है ना, इनको भी कभी-कभी प्रभावित करता है। तो सिंपल आपको स्टेटमेंट याद रखना है कि जो जेट स्ट्रीम है वह भारतीय मानसून को भी प्रभावित करता है, और ये अपने साथ शीतकाल में जो है भूमध्य सागर से उठने वाली पछुआ विक्षोभ या फिर समशीतोष्ण चक्रवात को भारत में लेकर के आती है। इस कारण ठंडी के मौसम में भारत में भी बारिश होती है और भारत के उत्तर पश्चिमी इलाकों में ही बारिश होती है इस कारण। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करें। इसी कारण से मैं उस लेक्चर में नहीं करवाया था इन सबको। और हाँ, एटलस लिए हैं कि नहीं, नहीं लिए हैं तो खोल करके बैठ जाइए एटलस। आपके एटलस में जो है वर्ल्ड का फिजिकल मैप, इसके अलावा अगर आपके एटलस में करंट के बारे में या फिर महासागरीय धाराओं के बारे में दिया है उसको भी खोल लीजिए। एटलस के शुरुआत के कुछ पेजों में, दूसरे तीन नंबर के चार के दो तीन चार पेजों में जो है वहाँ पर आपको इन सभी के बारे में डिटेल से बताया गया भी जाता है। उसी को पढ़ लेंगे तो ज़्यादा ही ज्योग्राफी तो वहीं से कवर हो जानी है। ठीक है, चलिए बताइए, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से अशुद्ध विकल्प का चयन कीजिए। ए 20 डिग्री और 30 डिग्री उत्तरी एवं दक्षिणी अक्षांशों के मध्य वाष्पीकरण की उच्च दर के कारण जल में उच्च लवणता पाई जाती है, जिसके कारण जल के घनत्व में वृद्धि होती है। अभी हमने टेम्परेचर के बारे में अपना पहला क्वेश्चन देखा था, प्रश्न संख्या 21 को। अब बात कर रहे हैं हम लोग घनत्व या फिर डेंसिटी के बारे में। ठीक है, महासागरी घनत्व के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। ठीक, तो पहला कथन तो ये हो गया। दूसरे कथन के बारे में बात करते हैं। ऑप्शन नंबर बी, आपको गलत वाला बताना है। यहाँ पूछा जा रहा है कि वर्षा जल महासागरों की ओर प्रवाहित होने वाली नदियों द्वारा लाया गया सतही जल, बर्फ से पिघला हुआ जल इत्यादि ऐसे अन्य सूक्ष्म कारक हैं जो जल के घनत्व में कमी करते हैं।
तीसरा यानी ऑप्शन सी है कि बढ़ता घनत्व गहरे महासागर में मौजूद निम्न दाब के तहत महासागरीय जल की संपीड़ित होने की क्षमता को प्रदर्शित करता है। और सबसे अंत में ऑप्शन नंबर डी है कि उच्च लवणता युक्त महासागरीय जल का घनत्व भी अधिक होता है और प्रायः यह कम लवणता युक्त जल के नीचे बैठ जाता है, इससे जल का स्तरीकरण होता है, लेवलिंग जिसे बोलते हैं। चलिए, तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी सही, यानी कि यह कथन गलत दिया हुआ है कि बढ़ता घनत्व गहरे महासागर में मौजूद निम्न दाब के तहत महासागरीय जल की संपीड़ित होने की क्षमता को प्रदर्शित करता है, ये वाला कथन यहाँ पर गलत है। ठीक है, देखिए महासागरीय जल का जो घनत्व है ना वह मुख्य रूप से तीन चीज़ों पर निर्भर करता है। एक तो टेम्परेचर हो गया, ठीक, तापमान, दूसरे हो गया उसकी लवणता, और तीसरे हो गया उसमें दाब या फिर प्रेशर। ठीक है, टेम्परेचर, लवणता और दाब, तापमान, लवणता और दाब। ये तो हो गई बातें महासागरीय जल के घनत्व को निर्धारित करने वाले कारकों के बारे में। हालांकि कुछ क्षेत्रीय कारक भी प्रभावित करते हैं, उन क्षेत्रीय कारकों के बारे में बात यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी में की गई है। जैसे कि वर्षा का जल, कहीं पर भारी मात्रा में वर्षा हो रही है तो उस महासागर जल का घनत्व जो है वह कम हो जाता है, क्योंकि उसमें शुद्ध जल मिलता रहता है। कम क्यों हो जाता है? क्योंकि शुद्ध जल मिलता रहता है तो जल की लवणता जो है वह कम होती रहती है। धीरे धीरे क्या होता है, सैलिनिटी उसकी घटती रहती है। इस कारण जो है वह सागर जो है वह शुद्धतम रूप में आ जाता है। एक सेकंड रुकिए तो है। तो देखिए हम लोग बात कर रहे थे कि लवणता किस प्रकार से कम हो जाती है, तो घनत्व के बारे में बात कर रहे थे, घनत्व किस प्रकार से कम हो जाती है। इसमें एक चीज़ हमने देख लिया था, अभी हम यहाँ देख रहे थे कि वर्षा के जल या फिर लवणता जो है किस प्रकार से अन्य माध्यमों से कम हो जाती है, घनत्व जो है वह किस प्रकार से अन्य माध्यमों से भी कम होती है, जैसे कि वर्षा का जल हो गया, महासागर में प्रवाहित होने वाली नदियों द्वारा लाए गए सतही जल से, बर्फ के पिघलने से इत्यादि जैसे सूक्ष्म कारक हैं, इनके कारण भी जो है जल का घनत्व कम हो जाता है। फिलहाल जो मेजर मेजर कारण है वो है टेम्परेचर, लवणता या फिर सैलिनिटी और प्रेशर या फिर दाब। ये तीन मेजर कारण हैं। बाकी ये छोटे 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 रीजन हैं जिसके कारण से जल, महासागरीय जल का घनत्व जो है वह कम होता है। वहाँ मैं बता रहा था कि लवणता जैसे बरसात के कारण कैसे किस प्रकार से घनत्व कम होता है, तो देखिए बरसात का पानी काफ़ी मात्रा में शुद्ध जल ले आता है अपने साथ और वह शुद्ध जल महासागर में बरसाता है और इस कारण से महासागर की लवणता जो है वह कम हो जाती है और लवणता अंततोगत्वा कम हुई तो क्या हो गया, घनत्व जो है वह कम हो जाता है। इसी प्रकार से अन्य जो शुद्ध जल के स्रोत हैं इनके कारण भी लवणता जो है वह कम होती है और महासागरीय जल का घनत्व जो है वह कम हो जाता है। फिलहाल बात करते हैं मेजर मेजर रीजन, यानी सबसे पहले बात करते हैं टेम्परेचर के बारे में। तो देखिए महासागरीय जल की सतह और वायुमंडल के मध्य ऊष्मा के विनिमय पर यह टेम्परेचर निर्भर करता है।
देखिए उच्च तापमान पर जब जल का क्या होता है, फैलाव होता है, हाई टेम्परेचर होता है। जैसे कि मान लीजिए कि विषुवत रेखा पर कोई सागर है तो इसका टेम्परेचर क्या होगा, बढ़ेगा। जब टेम्परेचर बढ़ता है किसी चीज़ का तो आपको भी पता है कि वह और अधिक तरल या फिर घुलनशील चीज़ घुलनशील हो जाता है। वह वस्तु जैसे कि पानी है तो और ज़्यादा घुलनशील हो जाएगा वह पानी। यहाँ पर महासागर में वह क्या होगा, उस जल का और थोड़ा सा प्रसार होगा। इससे क्या होगा, जल का घनत्व जो है वह कम हो जाएगा, ठीक है। और जबकि जब लो टेम्परेचर रहता है, अभी हाई टेम्परेचर की बात हुई, जब लो टेम्परेचर रहेगा तो ये क्या होगा, संपीड़ित होगा या फिर जल का जल क्या होगा और ज़्यादा संकुचित हो जाएगा। इस कारण क्या होगा, जल के घनत्व में वृद्धि हो जाएगी। कब, जब टेम्परेचर जो है वह लो होगा। टेम्परेचर हाई होगा तो जल के घनत्व में कमी हो जाएगी और टेम्परेचर लो होगा तो जल के घनत्व में वृद्धि हो जाती है। वाइस वर्षा का संबंध रहता है टेम्परेचर से, ठीक है। ऐसे आप कर लीजिए, अगर ये बढ़ेगा तो ये घटेगा, ये घटेगा तो ये बढ़ेगा, ठीक, सिंपल। टेम्परेचर बढ़ेगा तो डेंसिटी जो है वह कम हो जाएगी, टेम्परेचर कम होगा तो घनत्व जो है वह बढ़ जाएगा। इसीलिए हम देखते हैं कि भूमध्य रेखा के समीपवर्ती क्षेत्रों की अपेक्षा में ध्रुवों पर जो है जल का घनत्व ज़्यादा होता है। यहाँ पर जैसे भूमध्य रेखा में जो जल का घनत्व है वह कम होता है और ध्रुवों पर जल का घनत्व जो है वह ज़्यादा होता है। सिंपल सिंपल छोटे छोटे लॉजिकल रीजन काम करते हैं ज्योग्राफी में। बात करते हैं नेक्स्ट लवणता की या फिर सैलिनिटी की बात करते हैं। तो देखिए उच्च लवणता युक्त महासागरीय जल का घनत्व क्या होता है, अधिक होता है, ठीक है। जहाँ पर सैलिनिटी ज़्यादा होगी वहाँ पर जल का घनत्व भी ज़्यादा होगा और जहाँ पर सैलिनिटी कम होगी वहाँ पर जल का घनत्व डेंसिटी या फिर डेंसिटी जो है वह भी कम हो जाती है, सिंपल, ठीक। और होता क्या है कि जो कम लवणता युक्त जल होता है ना वह नीचे बैठ जाता है, इसकी डेंसिटी कम है तो यह नीचे चला आएगा, भाई ये कमज़ोर है तो थोड़ा सा दबा रहेगा, ऊपर वाला ज़्यादा मजबूत या फिर उसकी डेंसिटी ज़्यादा है तो वह ऊपर रहता है, ठीक। तो इससे क्या होता है, जल का स्तरीकरण हो जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं दाब के बारे में या फिर प्रेशर के बारे में। देखिए बढ़ते घनत्व गहरे महासागर में मौजूद अत्यधिक दाब के तहत महासागर का जल जो है वह संपीड़ित होने की क्षमता को प्रदर्शित करता है। ये वाला जो कारण था यह जो है प्रेशर के कारण था। यहाँ पर दिया था निम्न दाब के तहत, जबकि यह है बढ़ते, यानी कि दाब जब अधिक रहेगा, बढ़, बढ़ता घनत्व गहरे महासागर में मौजूद अत्यधिक, यहाँ पर क्या है निम्न, अत्यधिक दाब के तहत महासागरीय जल की संपीड़ित होने की क्षमता को प्रदर्शित करता है। अन्य कारकों के बारे में हमारी बातें हो चुकी हैं, ठीक है। तो चलें नेक्स्ट प्रश्न पर।
एक चीज़ आपको बताऊं, छोटा सा फैक्ट है, जो भूमध्य रेखा है ना, या फिर ये, ये रेखा जो भूमध्य रेखा है, यहाँ पर जो है जल में औसतन जो है वह 35% की सैलिनिटी या फिर लवणता पाई जाती है। याद रख लीजिएगा, कहीं भी हो सकता है डायरेक्ट आपसे पूछ लिया जाए। आइए नेक्स्ट देखते हैं। पूछा जा रहा है कि उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के निर्माण के लिए उत्तरदायी निम्नलिखित कारकों पर विचार कीजिए। यहाँ पर ये गलत टाइप हो गया है, ठीक है, उत्तरदायी पूरा एक में है, ठीक है। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के निर्माण के लिए उत्तरदायी निम्नलिखित कारकों पर विचार कीजिए। पहला, विस्तृत समुद्री सतह आर्द्र वायु की आपूर्ति करती है जो मेघों के निर्माण में सहायक है। दूसरा, उष्णकटिबंधीय चक्रवात के निर्माण हेतु 26 से 27 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान का होना आवश्यक है। उच्च तापमान चक्रवात के लिए आवश्यक उष्मा प्रदान करता है। तीसरा, उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के लिए कोरियोलिस बल की उपस्थिति आवश्यक नहीं होती है क्योंकि इस वजह से वायु एक केंद्र के चारों ओर प्रवाहित होती है। और सबसे अंत में चौथा, कि केंद्र की ओर आर्द्रता युक्त वायु के प्रवाह को आकर्षित करने के लिए पहले से विद्यमान एक कमजोर या निम्न दाब क्षेत्र अथवा निम्न स्तरीय चक्रवात परिसंचरण आवश्यक है। आपको बताना है कि उपरोक्त में से कौन सा सही है। ऑप्शन है ए केवल एक, दो और तीन, बी केवल दो और दो, बी केवल दो, तीन और चार, सी केवल एक और दो और चार, या फिर डी उपरोक्त सभी। चलिए, चूंकि आपको सही से दिख नहीं रहे हैं सारे कथन एक साथ, तो इन दोनों में मैं आपको बता देता हूं कि इन दोनों में ये वाला कथन जो है वह गलत है। बाकी आप इन दोनों स्टेटमेंट को पढ़ करके बताइए कि कौन से ऐसे कारण हैं जो उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के लिए उत्तरदायी होते हैं। चलिए, बाकी के एक दो, दो, दो के दोनों जो है कथन वे बिल्कुल सही हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवात के लिए जो है विस्तृत समुद्री सतह होनी चाहिए जिस कारण आर्द्र वायु की आपूर्ति हो सके। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के निर्माण के लिए 26 से 27 डिग्री, ध्यान रखिएगा सीधे सीधे ये प्रश्न आता है और कई बार आया है, ठीक है। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के निर्माण के लिए 27 डिग्री से अधिक का टेम्परेचर होना चाहिए, ठीक है, जो तापमान होना चाहिए वह 27 डिग्री से अधिक होना चाहिए। दूसरा, कोरियोलिस बल उपस्थित होना चाहिए। कोरियोलिस बल की उपस्थिति आवश्यक नहीं है, कोरियोलिस बल तो उपस्थित होना ही चाहिए, ठीक है। अगर कोरियोलिस बल नहीं उपस्थित होगा तो चक्रवात भी नहीं आएगा। यही कारण है कि भूमध्य रेखा पर, बीच भूमध्य रेखा पर चक्रवात नहीं आते, क्योंकि यहाँ कोरियोलिस बल की उपस्थिति नहीं होती है, ठीक है। कोरियोलिस बल की अनुपस्थिति के कारण भूमध्य रेखा पर किसी भी प्रकार का चक्रवात नहीं आता है, ठीक। और केंद्र की ओर आर्द्रता युक्त वायु के प्रवाह को आकर्षित करने के लिए पहले से एक लो प्रेशर का क्षेत्र मौजूद होना चाहिए। यहाँ पर लो प्रेशर अगर बन गया तब फिर इसके चारों तरफ आर्द्रता युक्त वायु क्या होंगी, आकर्षित होने लगेंगी। ठीक है, जहाँ पर जो भारी वायु होगी वह खाली जगह पर आके इसको भरना शुरू करेगी। अब चारों तरफ से आ रहे हैं तो इस कारण से कुछ इस प्रकार के चक्रवात का निर्माण धीरे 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 होने लगेगा। और इसी आर्द्रता या इसी वायु को आने के लिए एक खुला समुद्र होना चाहिए जहाँ से आर्द्र वायु जहाँ पर हो। यही कारण है कि आपके अरब सागर में कम चक्रवात आते हैं, क्योंकि वो जो है भूमि से ज़्यादा घिरा हुआ है और बंगाल की खाड़ी थोड़ी सी अपनी खुली टाइप में है, तो यहाँ पर चक्रवात जो है वह ज़्यादा आते हैं। ठीक है, चलिए देखिए चक्रवातों के बारे में कुछ चीज़ें आपको बता दूं। देखिए उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से क्या-क्या होता है, तो उष्णकटिबंधीय जो चक्रवात होते हैं यह अधिकांशतः 5 डिग्री से लेकर के 30 डिग्री के अक्षांशों पर आते हैं। ठीक है, याद रखिएगा सारी स्टेटमेंट। इन, इन उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के कारण मूसलाधार वर्षा होती है, ऐसा नहीं बारिश नहीं होती, मूसलाधार वर्षा होती है भाई साहब, झमाझम वर्षा होती है। ठीक है, और जैसे जैसे ये उष्णकटिबंधीय चक्रवात ना यहाँ से समुद्र से स्थल की तरफ बढ़ते जाते हैं तो इनकी गति जो है वह न्यून या फिर कम होती जाती है। अलग-अलग महाद्वीपों पे इनको या फिर अलग-अलग देशों में इन उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को अलग-अलग नाम से जाना जाता है। जैसे कि कैरेबियन सागर से उठने वाले चक्र उष्णकटिबंधीय तूफानों को जो है या चक्रवातों को जो है हरिकेन कहा जाता है। कैरेबियन सी कहाँ है अपने मैप में लोकेट करके बता देख लीजिएगा। चीनी सागर में उठने वाली हवा उठने वाले चक्रवातों को टाइफून कहा जाता है। हिंद महासागर में उठने वाले उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को चक्रवात ही कहा जाता है। इस कारण हम लोग क्या कहते हैं, चक्रवात ही कहते हैं। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया यानी इसको हम लोग ऑस्ट्रेलिया नहीं, इसको हम लोग उत्तर ऑस्ट्रेलिया कहेंगे। तो उत्तरी ऑस्ट्रेलिया से उठने वाले चक्रवातों को क्या कहा जाता है, वाइली विलीज। ठीक है, ध्यान आ रहा है, प्रश्न आता है वाइली विलीज कौन सा तूफान होता है, उष्णकटिबंधीय तो चक्रवात होता है। वहीं सबसे अंत में बात करते हैं मैक्सिको या फिर अमेरिका से उठने वाले चक्रवातों के बारे में। तो अमेरिका से उठने वाले या मैक्सिको से उठने वाले चक्रवातों को कहा जाता है टोर्नेडो। ठीक है, सारी चीज़ें क्लियर हो गई मेरे ख्याल से। चलिए बात करते हैं आगे। एक और समशीतोष्ण चक्रवात के बारे में जान लीजिए थोड़ा सा। उष्णकटिबंधीय चक्रवात हो गया ना, अब थोड़ा सा समशीतोष्ण चक्रवात को देखिए। तो देखिए समशीतोष्ण चक्रवात के लिए चक्रवात का निर्माण क्या होता है, दो विपरीत वायु राशियां, विपरीत गुणों वाली वायु राशियां जब आपस में मिलती हैं तो वहां पर समशीतोष्ण चक्रवात की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। इनके सीमा क्षेत्र को क्या बोलते हैं, वाताग्र बोलते हैं। ठीक है, दो विपरीत राशियों वाली जब हवाएं वायु राशियाँ आपस में मिलती हैं तो उन दोनों के मध्य विकसित सीमा क्षेत्र को वाताग्र कहा जाता है। और वाताग्र के निर्माण के लिए आदर्श परिस्थितियाँ क्या-क्या होंगी? अभी समशीतोष्ण चक्रवात के लिए तापमान की विषमता होनी चाहिए, अभिसरित वायु होनी चाहिए जो इतनी सक्षम हो कि कोरियोलिस बल के साथ साथ एक वायुराशि को दूसरी वायुराशि की ओर ढकेल सके। वायुराशियाँ काफ़ी मजबूत होती हैं, तो इन दोनों को आपस में मिलाने के लिए इस प्रकार की अभिसरित वायु होनी चाहिए और वह इतनी शक्तिशाली होनी चाहिए कि कोरियोलिस बल के साथ साथ इसको एक वायु राशि को दूसरी वायु राशि की तरफ ढकेल सके। ठीक है, और ऐसी परिस्थितियाँ ज़्यादातर कहाँ उत्पन्न होती हैं? तो ऐसी परिस्थितियाँ ज़्यादातर उप उष्णकटिबंधीय उच्च तथा उप ध्रुवीय निम्न दाब पेटियों में निर्मित होती हैं। ठीक है, चलिए फिलहाल चलते हैं अगले प्रश्न पर। यहाँ पूछा जा रहा है कि स्थल जल तापमान भिन्नता के संदर्भ स्थल स्थल जल तापमान भिन्नता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, सौर विकिरण से प्राप्त ऊष्मा जल में प्रवेश करके जल की एक पर्याप्त मोटी परत में फैल जाती है। दूसरा, जल की विशिष्ट ऊष्मा ऊष्मा मृदा के कणों की तुलना में अधिक होती है। तीसरा, जलावर्त धाराओं के माध्यम से मिश्रित जल ऊष्मा को निचली परत तक ले जाता है। और तीसरा, वाष्पीकरण द्वारा जल की सतह अधिक ठंडी हो जाती है। स्थल की तुलना में जल की सतह के तापमान में धीमी वृद्धि के लिए उपर्युक्त कारकों में से आप अब यहाँ पर बताना, ठीक है, स्टेटमेंट चौथा यहीं तक था कि वाष्पीकरण द्वारा जल की सतह अधिक ठंडी हो जाती है। आपको यहाँ पर बताना है कि स्थल की तुलना में जल की सतह के तापमान में धीमी वृद्धि के लिए उपर्युक्त कारकों में से किनको किनको जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। विकल्प आपके पास है केवल एक, दो और तीन, बी केवल दो, तीन और चार, सी केवल एक, दो और चार और डी एक, दो, तीन और चार। फिलहाल यहाँ देखिए, आप इन कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि क्यों स्थल की तुलना में जल की सतह के तापमान में धीमी वृद्धि होती है। इनमें से कौन-कौन सा कथन सही है इस बारे में। चलिए, तो जो सही कथन है या फिर जो सही ऑप्शन है वह है ऑप्शन नंबर डी। सही से आप स्टेटमेंट पर ध्यान दिए होते तो आप भी आसानी से कर लेते। स्थल की तुलना में जल का जल का तापमान जो है धीमी गति से वृद्धि करता है। कारण उसका यहाँ पर है कि सौर विकिरण से प्राप्त ऊष्मा जो है वह जल में प्रवेश कर जल की एक पर्याप्त मोटी परत में फैल जाती। जल में आई भैया, फैल गई चारों तरफ। अब जब फैल गई तो धीरे धीरे टेम्परेचर ना बढ़ाएगी। फिर जल की विशिष्ट ऊष्मा मृदा कणों की तुलना में अधिक होती है। जल की जो विशिष्ट ऊष्मा होती है वह ज़्यादा होती है। नेक्स्ट, जलावर्त धाराओं के माध्यम से मिश्रित जल जो होता है वह ऊष्मा को निचली परतों तक ले जाता है। यहाँ से जो टेम्परेचर आया तो जल अंदर भी हलचल करता रहता है। यह आप पढ़े और सुने जरूर होंगे। तो यह क्या करता है, ऊपर के टेम्परेचर को नीचे ले जाता है, नीचे के टेम्परेचर को ऊपर ले जाता है, ऊपर टेम्परेचर को नीचे ले गया, नीचे के टेम्परेचर को ऊपर ले आया। तो अब भाई इतना घुमाओगे तो तापमान तो कम हो ही जाएगा ना, या धीरे धीरे बढ़ेगा, कम नहीं होता है, धीरे धीरे बढ़ता है। ठीक है, जल स्थल की तुलना में। उसके बाद वाष्पीकरण द्वारा जल की सतह अधिक ठंडी हो जाती है। अब जल पर जो है वह वाष्पीकरण भी ज़्यादा हो रहा है, तो ऊपर का जो गर्म जल है वह वाष्पीकृत हो जा रहा है, तो नीचे का जल तो ठंडा ही होगा ना। अब टेम्परेचर क्या होगा, बहुत धीरे धीरे इसी कारण गर्म होता है। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पूछा जा रहा है कि हाल ही में चक्रवात अम्फान ने पश्चिम बंगाल और उड़ीसा राज्यों में कहर बरपाया, इस संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पहला, उष्णकटिबंधीय चक्रवात 26 डिग्री सेल्सियस या उससे अधिक तापमान वाले महासागरीय जल पर बनते हैं। दूसरा, अरब सागर की तुलना में बंगाल की खाड़ी में अधिक चक्रवात आते हैं। तीसरा, सभी चक्रवातों का नाम तय करने की जिम्मेदारी विश्व मौसम विज्ञान संगठन पर है। आपको बताना है कि उपरोक्त में से कौन सा सही है। अभी अभी सारी चीज़ें आपको बताई गई वहाँ पर, ठीक है। ऑप्शन है ए केवल एक, बी केवल एक और दो, सी केवल दो और तीन और डी एक दो और तीन। चलिए, तो इसका जो सही आंसर होगा इसको आप लोग कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि सारी चीज़ें आपको ऊपर बताई गई हैं, ठीक है। और क्यों सही है ये भी आप कमेंट करके बताएंगे, ये आपकी जिम्मेदारी है। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि संघनन के लिए एक महत्वपूर्ण आवश्यकता वायु के तापमान में गिरावट है। तापमान में गिरावट की यह आवश्यकता वायु के आरोहण से पूरी होती है, लेकिन वायु के इस आरोहण से तापमान कैसे गिरता है? आपको बताना है कि इसका क्या उत्तर हो सकता है। पहला, वायु के नमूने के बाहर ऊष्मा का ह्रास होता है। दूसरा, वायु के नमूने में गैसों के अणुओं के बीच की दूरी बढ़ जाती है, जिससे वे अधिक तेज गति से जिससे वे अधिक तेजी तेजी से गति नहीं करते हैं। और तीसरा, अधिक ऊंचाई पर वायु के दबाव में कमी के कारण आरोहित वायु खंड में विस्तार होता है। नीचे कूट का प्रयोग करते हुए आपको सही आंसर बताना है। ऑप्शन है ए केवल एक, बी केवल दो और तीन और सी केवल दो और डी उपरोक्त में से कोई भी सही नहीं है। चलिए जल्दी कीजिए थोड़ा। देखिए इसका जो सही आंसर है वह है, बताइए कौन सा, एक बार ये स्टेटमेंट आप देख लीजिए, वायु के नमूने के बाहर ऊष्मा का ह्रास हो जाता है। ठीक है, तो अब तो आंसर टिक कर लिया होगा आपने। इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, केवल दूसरा और तीसरा सही है। वायु के नमूने में गैस के अणुओं के बीच की दूरी बढ़ जाती है, जिससे वे अधिक तेजी से गति नहीं कर पाते। जाहिर सी बात है, थोड़ा ठोस रहेंगे, मजबूत रहेंगे तो अधिक तेजी से गति करेंगे।
अब एक अणु यहाँ पर है, एक अणु यहाँ पर है, एक अणु यहाँ पर है, तो कैसे मिल करके गति कर पाएंगे ये लोग, है कि नहीं। गाड़ी का एक पहिया होता है, वे एक समान दूरी पर और एक बराबर लगे होते हैं, तब तो वे अच्छे से और तेज़ी से गति करेगा एक गाड़ी। दूसरी गाड़ी आप मान लीजिए ये है, इसका एक पहिया यहाँ लगा है, एक पहिया यहाँ लगा है, बराबर है ही नहीं, बराबर ये हो गया और ये तो ऐसे लगा है, तो यह समान गति से गति या फिर अधिक तेज़ी से गति नहीं कर पाता है। वहीं अधिक ऊंचाई पर वायु के दबाव में कमी के कारण जो आरोहित वायु होती है वह खंड में विस्तारित हो जाती है, मतलब उसके कई छोटे-छोटे टुकड़े हो जाते हैं। ठीक है, यही कारण है कि संघनन के लिए जो महत्वपूर्ण आवश्यकता होती है वायु के तापमान में गिरावट, वह वायु के आरोहण से पूरी होती है। ठीक, यहाँ पर पूछा गया था कि वायु के इस आरोहण में तापमान कैसे गिरता है, टेम्परेचर कैसे गिरता है, तो वहाँ पर आपको बता दिया गया क्योंकि वायु के अणु जो है वह आपस में दूर दूर होते हैं, इस कारण जो है उसका टेम्परेचर लो हो जाता है, क्योंकि वे अधिक तेज़ी से गति नहीं कर पाते और अधिक ऊंचाई पर दबाव या प्रेशर कम होता है, इस कारण जो आरोहित वायु होती है वह कई टुकड़ों में विभाजित हो जाती है। फिलहाल चलते हैं अगले प्रश्न पर। आरोहण का मतलब होता है ऊपर, ठीक है, ऊपर की ओर जाना। एक वायु दूसरी वायु के ऊपर ऐसे ऐसे आ रहे हैं, तो अधिक तेजी गति, अधिक तेज गति से ये नहीं आ पाते हैं। क्यों नहीं आ पाते हैं? क्योंकि अणुओं के बीच की दूरी बढ़ जाती है और दूसरे जैसे जैसे ये ऊपर बढ़ते हैं ये कई छोटे छोटे टुकड़े में हो जाते हैं और यह जो है छोटे छोटे टुकड़े कहने का मतलब यह खंडित हो जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात करें, चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रवाल भित्तियों भित्तियों के क्रमिक ह्रास के से जुड़े निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, प्रवाल तापमान के अत्यंत संकीर्ण प्रवाल जो है वह तापमान के यहाँ कॉमा लगाना चाहिए था, ये भूल गए हैं। ठीक है, प्रवाल या कोरल जो है वह तापमान के अत्यंत संकीर्ण परास में जीवित रहते हैं, अतः तापमान में मामूली परिवर्तन भी बड़े पैमाने पर ह्रास का कारण बन सकता है। दूसरा, अतिमत्स्यन, कृषि भूमि से होने वाला अपवाह और रासायनिक प्रदूषण, नौकायन क्रियाएं आदि प्रवाल भित्तियों के ह्रास के या कोरल रीफ के ह्रास के लिए जिम्मेदार हैं। सबसे अंत में कथन तीन है कि यह संभावना व्यक्त की गई है कि 2030 तक 90% प्रवाल भित्तियां तथा 2050 तक सभी प्रवाल भित्तियां संकटग्रस्त हो सकती हैं। नीचे कूट का प्रयोग करते हुए आपको सही आंसर को चुनना है। ऑप्शन है ए केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक और तीन और डी उपरोक्त सभी। कोरल रीफ के ह्रास के संबंध में आपको बताना है। कमेंट करके, कमेंट मत करिए, आप अपना आंसर टिक करिए, आगे मैं बताता हूँ।
चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, सभी चार के चारों कथन जो है वे सही हैं। ठीक है, कोरल रीफ जो है वह काफ़ी ज़्यादा इनका ह्रास हो रहा है, मानवीय क्रियाकलाप इसमें ज़्यादातर जिम्मेदार हैं। और एक सबसे बड़ा कारण है कि जो कोरल रीफ यह है या फिर जो प्रवाल भित्तियाँ हैं वे तापमान के अत्यंत संकीर्ण परास में, जी परास क्या होता है, मतलब एक सीमा यहाँ पर है, एक सीमा मतलब मान लीजिए कि चार और छः के बीच, ठीक, सिंपल परास समझा रहा हूँ, चार और छः के बीच कितना डिफरेंस है, सिर्फ एक का ना, तो इसी पर जो है कोरल रीफ जीवित हैं, इसी को परास बोलेंगे इस क्षेत्र को पूरा पूरा। अगर चार से कम होगा तो ख़त्म हो जाएंगे, छः से ज़्यादा होगा तो ख़त्म हो जाएंगे कोरल रीफ, इसी को परास बोलते हैं। ठीक, एकदम नॉन टेक्निकल चीज़ में, नॉन टेक्निकल लैंग्वेज में समझिए इस चीज़ को। तो बस, तो ज़रा सा भी चार से लेकर के थ्री पॉइंट नाइन भी हुआ तो प्रवाल भित्तियाँ क्या होगी, वह नष्ट होना शुरू हो जाएंगी, या फिर छः दशमलव एक हुआ तो भी ये नष्ट होना शुरू हो जाएंगी। तो पहला रीजन तो हो ये हो गया। दूसरा चीज़ अति मत्स्यन, काफ़ी ज़्यादा मछली मारने लगते हैं लोग। एक होता है नौकाओं में आप देखते होंगे वे लोग बड़े बड़े जाल लगा लेते हैं और उन जाल को एक पर्टिकुलर टेक्निकल शब्द है उनको लेकर के, वो कुछ इस प्रकार का जाल रहता है कि वो पूरा का पूरा जाल जो है जब समुद्र में डाला जाता है, बड़े बड़े जाल होते हैं उनको जब समुद्र में डाला जाता है तो वे समुद्र से अंदर सभी पाद प्लवक, यानी कि पाद प्लवक क्या, जो समुद्री पौधे होते हैं छोटे छोटे, उनको, मछलियों के अंडे तक को, मछली तो छोड़िए, मछलियों के अंडे और आदि जो छोटे बड़े टुकड़े होते हैं उन सबको अपने साथ समेट लेता है वो जाल और सबको ऊपर लेके चले आते हैं। तो उसमें प्रवाल भित्तियाँ भी काफ़ी ज़्यादा रहती हैं और वे बाहर आते ही नष्ट होना शुरू हो जाती हैं धीरे धीरे। ठीक है, <clears throat> अत्यधिक नौकायन गए, घूमने फिरने गए, वहाँ कूड़ा कचरा कर रहे हैं, ठीक है, तेल गिर गया, रासायनिक प्रदूषण में मान लीजिए कि वहाँ पर तेल गिर गया जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कोरल ब्लीच है, या फिर प्रवाल भित्तियाँ हैं वहाँ पर तेल गिर गया, या फिर कोई भी ऐसा अन्य रसायन गिर गया जिससे कि उनको नुकसान हो सकता है। ठीक, और कृषि भूमि में होने वाले जो रासायनिक अपवाह हैं, तो इसको कृषि भूमि में होने वाले अपवाह नहीं, इसको आप रासायनिक प्रदूषण से जोड़ करके कर सकते हैं। जो कृषि भूमियों से जो अत्यंत दूषित तरह से कीटनाशकों आदि का प्रयोग किया जाता है, वे सीधे उनका पानी यदि समुद्र में आ गया तो इस कारण भी कोरल बीच को, कोरल को जो है वह खतरा होता है, कोरल ब्लीचिंग की घटनाएं होती हैं। ठीक है, और क्या करते हैं, सब कुछ उठा के लेके चले गए तो आहार की भी तो कमी हो जाती है, है कि नहीं। चलिए नेक्स्ट देखें, पूछा जा रहा है कि तापमान व्युत्क्रम या टेम्परेचर इन्वर्सन से जुड़े निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, जब ठंडी वायुराशियां गर्म वायुराशियों में प्रवेश कर उनके नीचे स्थापित हो जाती हैं तथा गर्म वायु को ऊपर की ओर उठाती हैं। दूसरा, पहाड़ियों एवं पर्वतीय क्षेत्रों में वायु प्रवाह के कारण तापमान व्युत्क्रमण होता है।
तीसरा, मेघविहीन एवं स्थिर वायु वायु वाली लंबी शीतकालीन रात्रि तापमान व्युत्क्रमण के लिए आदर्श स्थिति होती है। आपको बताना है कि उपरोक्त में से कौन से कथन जो है वे सही हैं। ऑप्शन है ए केवल एक और दो, बी केवल दो, सी केवल तीन या फिर डी उपरोक्त सभी। चलिए कथन एक बार देख लीजिए आप लोग। बताना है आपको कि टेम्परेचर इन्वर्सन के लिए कौन कौन सी आदर्श स्थितियां या फिर कौन कौन सी कथन जो है वे जिम्मेदार हैं, किस कारण टेम्परेचर का जो है इन्वर्सन या फिर तापमान व्युत्क्रमण होता है। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, सभी की सभी घटनाएं जो हैं वे तापमान व्युत्क्रमण के लिए जिम्मेदार हैं। <clears throat> सबसे पहले तापमान व्युत्क्रमण को जानिए। होता क्या है कि जैसे जैसे हम ऊंचाई पर जाते हैं, ठीक है, जैसे जैसे ऊंचाई पर जाते हैं वैसे वैसे टेम्परेचर क्या होता है वह लो होता जाता है। यहाँ टी लिख देता हूँ, यहाँ पर हाइट लिख देता हूँ। तो जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ जाएंगे वैसे वैसे टेम्परेचर जो है वह लो होने लगता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि टेम्परेचर ऊंचाई जैसे जैसे बढ़ती रहती है वैसे वैसे टेम्परेचर भी बढ़ता रहता है। इसी को बोलते हैं तापीय व्युत्क्रमण या फिर टेम्परेचर इन्वर्सन। ठीक है, तापीय व्युत्क्रमण या टेम्परेचर इन्वर्सन समझ में आ गया ना कि सिंपल सी बात है, जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ जाते हैं टेम्परेचर लो होता जाता है। यह तो एक सामान्य सी घटना हो गई। लेकिन एक अन्य घटना होती है कि जैसे जैसे हम अधिक ऊंचाई पर जाते हैं वैसे वैसे टेम्परेचर भी बढ़ता रहता है। इसको बोलते हैं तापीय व्युत्क्रमण। ठीक है, अब इसके लिए जो सर्वाधिक आदर्श परिस्थिति होती है वह यह होती है कि मेघविहीन मतलब बादल बिल्कुल नहीं है, वायु जो है वह स्थिर है और रात जो है वह शीतकालीन है, तो ठंड की रात है, बादल आसमान में है नहीं, स्थिर वायु, एकदम सुहाना मौसम बना हुआ है, तो उस समय जो है तापमान व्युत्क्रमण की घटनाएं देखने को मिलती हैं। ठीक है, होता क्या है कि वह रात जो है थोड़ी सी गर्म होती है। ठीक है, चलिए बात करते हैं तापमान व्युत्क्रमण से संबंधित अन्य चीज़ों के बारे में। देखिए, सामान्यतः शीत ऋतु के दौरान ऐसा देखा जाता है तापमान व्युत्क्रमण या फिर टेम्परेचर इन्वर्सन को। ठीक है, कारण क्या है तो प्रातःकाल तक होता क्या है कि जो ऊपर की वायु की तुलना में धरातल जो है वह अधिक ठंडा हो जाता है। ठीक है, भूमि जो है वह अधिक ठंडी हो जाती है जबकि वायु जो है वह गर्म हो जाती है। ठीक, गर्म हवा धीरे धीरे ऊपर उड़ गई ना, हाइट के साथ साथ गर्म हवा ऊपर की ओर उड़ गई और नीचे क्या हुआ, नीचे ठंडी हवा रह गई बेचारी, नीचे ठंडी हवा नीचे रहती, गर्म हवा ऊपर उठती है। ये छोटी सी चीज़ याद रखिएगा, गर्म हवा ऊपर जाएगी, ठंडी हवा नीचे। ठीक, तो नीचे ठंडी हवा रह गई, ऊपर गर्म हवा चल गई।
तो सुहाना मौसम नहीं, हाँ मौसम तो सुहाना ही बोल सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट, तो पहाड़ी और पर्वतीय क्षेत्रों के बारे में यहाँ पर देखिए, वायु प्रवाह के कारण तापमान का भी उत्क्रमण होता है। क्यों होता है? तो पर्वतों और पहाड़ियों पर हमने देखा होगा, आपने देखा होगा अगर गए होंगे तो रात के दौरान ठंडी हवाएं जो हैं वह गुरुत्व प्रभाव के कारण, जैसे ये पहाड़ियाँ और पर्वतें हैं तो जो ठंडी हवाएं होती हैं वे गुरुत्व प्रभाव के कारण नीचे घाटियों की तरफ आ जाती हैं, ठीक है, और घाटियों में आकर के एकत्रित हो जाती हैं। इससे क्या होता है, सतह की गर्म वायु जो है, यहाँ की जो गर्म वायु है यह ऊपर उठ जाती है और ठंडी वायु के ऊपर स्थापित, यहाँ ठंडी वायु के ऊपर ये गर्म वायु स्थापित हो गई, ये गर्म वायु स्थापित हो गई, नीचे ठंडी वायु रह गई, तो यहाँ का मौसम तो बहुत अच्छा हो गया, यहाँ वाले बेचारे ठंड से परेशान। अब बात करते हैं फ्रंटल इन्वर्सन या फिर वाताग्री व्युत्क्रमण की, ठीक है। तो देखिए, जब ठंडी वायु राशियाँ, ठंडी, मान लीजिए कि यह ठंडी वायु राशि, हरा वाला ठंडा बना दूँ ना, यह ठंडी वायु राशि है और ठंडी वायु राशियाँ गर्म वायु राशि में प्रवेश कर जाती हैं, ये वाली ये गर्म वायु राशि है, ठीक। तो ठंडी वायु राशि जब गर्म वायु राशि में प्रवेश कर जाती है तो क्या होता है, ठंडी वायु राशि जो है वह गर्म वायु राशि के यहाँ पर ये कंडीशन पे हो जाती है, गर्म वायु राशि के नीचे स्थापित हो जाती है। ऊपर क्या होता है, ऊपर का टेम्परेचर ज़्यादा हो गया, नीचे का टेम्परेचर लो हो गया, हो गया टेम्परेचर इन्वर्सन की स्थिति, ऊपर का टेम्परेचर हाई हो गया और नीचे का टेम्परेचर लो हो गया। ऊंचाई के साथ साथ टेम्परेचर बढ़ने लगा और नीचे का टेम्परेचर लो, ठीक है। बस सिंपल सी बातें, बस थोड़ा सा ध्यान दे करके चलिए आप लोग। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की। देखा, इसीलिए छोड़ा था, इक्कीस से लेकर के इकतीस तक आने में मुझे लग रहा है एक घंटे टाइम बीत गया होगा शायद, आ, शायद लग नहीं, लगभग लगभग बीत गया है, लेकिन हम लोग इसे कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए, पूछा जा रहा है कि महासागरीय तापन से जुड़े निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, महासागरीय या फिर सी टेम्परेचर जो है यह वी ऑक्सीजन, वी ऑक्सीजनन या फिर डी ऑक्सीजनेशन अर्थात महासागरों में घुली हुई ऑक्सीजन की मात्रा में बढ़ोतरी तथा महासागरों के क्षारीकरण अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड में वृद्धि के कारण महासागरों के पीएच मान को बढ़ा देती है। दूसरा कथन है कि महासागरों के तापमान में वृद्धि चक्रवातों की प्रचंडता, महासागरी महासागरों के तापमान में वृद्धि से चक्रवातों या हरिकेन की प्रचंडता में कमी आएगी। अल नीनो परिघटनाओं की तीव्रता में वृद्धि के परिणाम स्वरूप सूखे और बाढ़ की तीव्रता में वृद्धि होगी। ठीक है, पूछ रहे हैं महासागर का टेम्परेचर अगर बढ़ गया तो क्या-क्या प्रभाव हो सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, महासागरीय तापन की वजह से मैंग्रोव जैसी तटीय वनस्पतियों और प्रवाल भित्तियों जो अपरदन प्रवाल भित्तियों के विनाश से तटीय समुदायों और वन्य जीवों की सुभेद्यता में वृद्धि होती है। आपको बताना है कि उपरोक्त में से कौन-कौन सी स्टेटमेंट जो है वह सही है। ऑप्शन है आपके पास ए केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी केवल तीन और डी उपरोक्त सभी। चलिए ऐसा करते हैं, इसको यहीं पर रोक देते हैं। इसका एक लेक्चर आपको कल सुबह जो है मैं कोशिश करता हूँ सात आठ बजे देने की, ताकि कल हम रात में जो है अपना अगला इसका हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट कर सकें। तो फिलहाल इस प्रश्न को आप लोग अच्छे से समझिए और सॉल्व करने का प्रयास करिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thank you, thank you very much for discussion. Channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा।